So hello everyone, welcome back to the channel. आज के इस वीडियो में आपके लिए लेके आ चुका हूँ माइनक्राफ्ट की pocket edition and bedrock edition की सबसे कमाल की टॉपेस्ट वीडियो। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ माइनक्राफ्ट की सबसे ज़्यादा डेंजर और सबसे ज़्यादा खतरनाक वीडियो। यानी कि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा माइनक्राफ्ट की एक ऐसी मिस्ट्री, एक ऐसी सीड, जी हाँ एक ऐसी टॉप सीड जिसके अंदर आपको बहुत ही कमाल कमाल के क्रीचर और बहुत ही कमाल कमाल के एंटिटी मिलेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो के साथ बने रहिएगा, वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। अगर आप लोग भी इस क्रीचर से फाइट करना चाहते हो, इन क्रीचर से अगर आप लोग डील करना चाहते हो, तो आपको बस ये video step by step follow करनी है। ये जो सीड है ये pocket edition and Java edition दोनों पे ही काम करती है, आप इसे दोनों पे ही यूज़ कर सकते हो। ये जो सीड है ये 1.14 की सबसे बेस्ट सीड है और आज मैं इसे लेटेस्ट अपडेट में ट्राई करने वाला हूँ और पता करूँगा क्या सच में इस सीड के अंदर हमें कोई एंटिटी या फिर कोई मॉन्स्टर मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो दोस्तों चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें एक नया वर्ल्ड बनाना है, तो हम चलते हैं एक नए वर्ल्ड जनरेट करने के लिए। तो इसके लिए हमें सबसे पहले एक नया वर्ल्ड बनाना है, तो हम चलते हैं सबसे पहले एक नया वर्ल्ड बना लेते हैं। सबसे पहले आपको अपने वर्ल्ड का नाम देना है, उसके बाद आपको अपनी सीड के अंदर आना है। सीड के अंदर आने के बाद आपको सीड डालनी है। जी हाँ, तो सीड आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करनी है। सीड आपको डालनी है eight two one nine seven four one five three six two nine eight, आपको ये वाली सीड डाल देनी है। उसके बाद आप अपने हिसाब से ग्राफिक्स और सेटिंग ऑन ऑफ कर सकते हो और अपने वर्ल्ड को आप जनरेट कर लो। तो यहाँ पे मैं कुछ देर वेट कर लेता हूँ। तो जैसे ही आप स्पॉन हो जाओगे इस वर्ल्ड के अंदर, तो आप लोग इस बायोम के अंदर स्पॉन हो जाओगे। सामने ओशन है आपके और इस तरफ आपके लिए वुड है। तो यहाँ से मैं वुड कलेक्ट करके अपने लिए सबसे पहले वुड के टूल कंप्लीट कर लेता हूँ। तो आपसे मिलता हूँ वुड के टूल कंप्लीट करने के बाद। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले अपने लिए वुड कलेक्ट कर लिया है और सबसे पहले जो है मैं अपने लिए एक वुड की पिकैक्स और एक एक्स बना लेता हूँ। और साथ ही मुझे लगता है कि मुझे एक बोट बना लेनी चाहिए, तो मैं एक बोट भी बना लेता हूँ ताकि मैं यहाँ ओशन से जो है बाहर निकल सकूँ। तो यहाँ से मैं सारा कलेक्ट कर लेता हूँ। मैं सोच रहा हूँ कि अब मुझे अपनी जर्नी शुरू करनी है, तो मैं इस तरफ जाने वाला हूँ सीधे। यहाँ पे कहीं पे स्टोन अगर मुझे दिखता है तो मैं स्टोन के टूल बना लूँगा। तो मैं इस तरफ जाने वाला हूँ, अपनी जर्नी शुरू करूँगा और साथ ही मैं अपने लिए फूड भी कलेक्ट करता जाऊँगा।
तो चलिए दोस्तों, आज की ये वीडियो शुरू करते हैं। तो हमें जाना है इस तरफ, ताकि मैं अपनी जर्नी में जो है कुछ भी मिस ना करूँ। मैं ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड ब्लॉक चलूँगा और अपनी जर्नी कंप्लीट करूँगा। और अगर मुझे इस सीड के अंदर कोई भी मॉन्स्टर या फिर कोई भी एंटिटी मिलता है तो मैं आगे आपको बताऊंगा। तो दोस्तों चलिए आज की जर्नी हम शुरू कर चुके हैं। यहाँ पे मुझे स्टोन नहीं दिख रहा है अभी तक, तो आगे चल के कहीं ना कहीं स्टोन भी मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, तो दोस्तों मैं ऑलमोस्ट जो है तीन पंद्रह सौ ब्लॉक आगे आ चुका हूँ। जी हाँ, मैं एक हज़ार पाँच सौ ब्लॉक आगे आ चुका हूँ और अभी तक मुझे इस जर्नी में कोई भी एंटिटी, कोई भी मॉन्स्टर दिखाई नहीं दिया है। मैंने काफ़ी ज़्यादा फूड भी कलेक्ट कर लिया है ताकि इस जर्नी के अंदर मुझे फूड की कोई भी कमी ना हो। तो मैं आगे की जर्नी कंप्लीट करूँगा और मुझे ऑलमोस्ट दस हज़ार ब्लॉक की जर्नी कंप्लीट करनी है ताकि मैं इस वर्ल्ड को पूरा एक्सप्लोर कर सकूं। तो दोस्तों चलिए आगे की जर्नी कंप्लीट करने के बाद आपसे मिलता हूँ। तो यहाँ पे नाइट होने वाली है, तो मुझे लगता है यहीं पे अब मुझे सो भी लेना चाहिए। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट नाइट होने वाली है, तो हम यहाँ पे सबसे पहले सोने के बाद अपनी जर्नी जो है कंप्लीट करूँगा, यानी कि आगे की जर्नी कंप्लीट करूँगा। तो दोस्तों मैं ऑलमोस्ट पाँच हज़ार ब्लॉक कंप्लीट करने वाला हूँ, लेकिन अभी तक मुझे इस सीड के अंदर कोई भी एंटिटी, कोई भी मॉन्स्टर नहीं मिला है और ना ही कोई जो है टेम्पल या फिर किसी तरह का विलेजर, विलेज मिला है। तो मैं अपनी जर्नी इसी तरह कंटिन्यू रखूँगा और मुझे पाँच हज़ार ब्लॉक और चलना है और अपनी जर्नी कंप्लीट करनी है। तो दोस्तों मैं ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड यानी दस हज़ार ब्लॉक कंप्लीट करने वाला हूँ, लेकिन इस वर्ल्ड के अंदर मुझे कोई भी मॉन्स्टर या फिर कोई भी एंटिटी अभी तक नहीं मिला है। हो सकता है कि 1.19 के लेटेस्ट अपडेट में अब ये वर्क नहीं कर रहा है, लेकिन अगर आप लोग इसे ट्राई करना चाहते हो तो 1.14 में ट्राई कर सकते हो। वहाँ पे अब भी ये सीड 100% वर्क करती है। तो दोस्तों हमारे दस हज़ार ब्लॉक कंप्लीट हो चुके हैं और हमारी जर्नी कंप्लीट हो चुकी है और अभी तक मुझे इस वर्ल्ड के अंदर कोई भी एंटिटी, कोई भी मॉन्स्टर दिखाई नहीं दिया है। तो अभी इस सीड को बिल्कुल फिक्स कर दिया गया है। अगर आप इसे ट्राई करना चाहते हो तो 1.14 में ट्राई कर सकते हो। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।